नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में जिसका नाम है विक स्टॉक स्कूल। सो आज हम बात करेंगे SBI Share के बारे में, जो कि आज के दिन हमको लगभग एक परसेंट अपसाइड की ओर जाता हुआ देखने को मिला है और लगभग टू दो सौ नौ पॉइंट पचासी के आसपास हमको इसमें क्लोजिंग देखने को मिली है। सो इसके बारे में हम पूरी वीडियो में डिटेल में बात करेंगे कि क्या इसके सपोर्ट और रेजिस्टेंस है और यहाँ पे हमको क्या आने वाले दिनों में देखने को मिल सकता है। सो आज के दिन हमको थोड़ा सा यहाँ पे अच्छा खासा एसबीआई के लिए कहेंगे हम, दिन पहले यहाँ पे हमको अच्छी गिरावट देखने को मिली थी, लेकिन लास्ट में आते आते फिर से यहाँ पे हमको अपर लेवल्स के ऊपर आता हुआ देखने को मिला है एसबीआई, लेकिन हमको वॉल्यूम में ज़रूर यहाँ पे कल के दिन के मुकाबले आज के दिन कमी देखने को मिली है। सो इसका यहाँ पे क्या हमको मतलब देखने को मिलता है, क्या यहाँ से ये अपना जो इसका रेजिस्टेंस बना हुआ है इसको तोड़ने के बाद यहाँ पे अप ट्रेंड की और यहाँ पे जाएगा, या फिर दोबारा हमको इसी जो जोन के अंदर यहाँ पे काफ़ी समय के अंदर यहाँ पे देखने को मिल रहा है, इसी जोन के अंदर अंदर यहाँ पे दोबारा ये ट्रेड करता हुआ हमको नीचे की ओर आता हुआ देखने को मिल सकता है। तो इसके बारे में हम पूरी वीडियो में डिटेल में बात करेंगे और देखेंगे अगर आपको यहाँ पे इसमें बाइंग वगैरह करनी है तो किन लेवल्स के ऊपर आपको इसमें बाइंग वगैरह करनी चाहिए या नहीं। सो लास्ट तक वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। सो जो लोग मेरे चैनल पर नए आए हैं वो कृपया यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, आप यहाँ पे सब्सक्राइब के बटन के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। साथ में बेल आइकन के ऊपर नोटिफिकेशन के ऊपर ऑल कर दीजिए ताकि जो भी मेरी लेटेस्ट वीडियोज़ हो वो आप तक आराम से पहुँच सकें। सो आज के दिन यहाँ पे पहले हम कहेंगे देखेंगे निफ्टी बैंक जो है वो हमको यहाँ पे पॉजिटिव देखने को मिला है। वहीं एसबीआई भी हमको लगभग यहाँ पे पॉजिटिव ही एक परसेंट यहाँ पे अपसाइड की ओर जाती हुई देखने को मिली है। लेकिन यहाँ पे मैं आपको पंद्रह मिनट के चार्ट के ऊपर यहाँ पे दिखा देता हूँ। सो जैसे यहाँ पे आज के दिन मार्केट हमको देखने को मिली उस, उसी वक्त यहाँ पे पूरी यहाँ पे नेगेटिविटी देखने को मिली थी निफ्टी बैंक के अंदर भी और एसबीआई के अंदर भी। लेकिन यहाँ पे उसके बाद अच्छा हमको रिटर्न अपसाइड की ओर आता हुआ देखने को मिला। लेकिन यहाँ पे अभी भी जो इसका रेजिस्टेंस यहाँ पे बना हुआ है इसको यहाँ पे ये तोड़ नहीं पाया। आप देखिए यहाँ पे पंद्रह मिनट के कैंडल के ऊपर लगभग हमको 210 का यहाँ पे लेवल हमको हाई देखने को मिला था। उसके बाद दोबारा हमको पंद्रह मिनट के कैंडल के ऊपर इस इस लेवल को दोबारा इसने तोड़ने की कोशिश की, लेकिन यहाँ पे हमको कामयाब नहीं हो पाया। फिर से हमको थोड़ा निचले लेवल्स के आसपास आता हुआ लगभग दो सौ नौ रुपये और पचासी पैसे के आसपास हमको बंद होता हुआ देखने को मिला है। सो यहाँ पे ये जो लेवल है लगभग दो सौ दस रुपये और पचास पैसे के आसपास का, यहाँ पे हमको इस लेवल के ऊपर बिल्कुल ध्यान देना चाहिए। अगर हमको कल के दिन मान लीजिए यहाँ पे इसी लेवल के आसपास एसबीआई जो है वो ओपन होता है और इस लेवल को यहाँ पे इस तोड़ देता है और इसके ऊपर यहाँ पे हमको कम से कम आधा एक घंटा यहाँ पे अगर सस्टेन कर देता है, तब यहाँ से हम कहेंगे कि एसबीआई में हम थोड़ा यहाँ पे बाइंग वगैरह की पोजीशन ले सकते हैं। लेकिन अगर आपको यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए या थोड़ा शॉर्ट टर्म के लिए अगर यहाँ पे व्यू बनाना है, ये यहाँ पे इंट्राडे के लिए था कल का यहाँ पे व्यू, लेकिन अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए बनाना है तब यहाँ पे मैं कहूँगा हमको ये जो इसका रेजिस्टेंस बना हुआ है इसको यहाँ पे तोड़ना है। इसके ऊपर अगर एक यहाँ पे पूरी कैंडल हमको देखने को मिलती है वो भी वॉल्यूम के साथ, जितना वॉल्यूम हमको आज के दिन देखने को मिला है हमको इससे थोड़ा ज़्यादा वॉल्यूम देखना देखना पड़ेगा इसके ज़्यादा हमको वॉल्यूम आएगा तभी हम इसको यहाँ पे अच्छा सा यहाँ पे BREAKOUT मान सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए इसमें कोई पोजीशन वगैरह बना सकते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ आपको पिछले काफ़ी टाइम से यहाँ पे ये इसी जो मैंने यहाँ पे दो ट्रेंड लाइन यहाँ पे ड्रॉ किया, आप देख सकते हैं इसी लेवल के अंदर अंदर ही यहाँ पे हमको देख आता हुआ देखने को मिला है। पहले इसका जो यहाँ पे सपोर्ट बना हुआ था, सपोर्ट और रेजिस्टेंस 198 का यहाँ पे बना हुआ था, लेकिन इसको यहाँ पे इसने तोड़ दिया है और इसके ऊपर यहाँ पे अभी ये ट्रेड करा है। सो हो सकता है यहाँ पे 198 200 के नीचे अभी यहाँ पे हमको नहीं आता हुआ देखने को मिल सकता, लेकिन यहाँ पे आप देखिए पहले इसने अपर लेवल्स को यहाँ पे टच किया, ये जो ट्रेंड लाइन बनाई है उसके बाद इसको तोड़ नहीं पाया, फिर से नीचे की ओर आ गया और फिर से ये जो ट्रेंड लाइन बनी है इसका यहाँ पे सपोर्ट लेते हुए फिर से अपसाइड की ओर गया, फिर से डाउन इसको तोड़ नहीं पाया, फिर से नीचे की ओर आया, फिर से यहाँ पे इस जो सपोर्ट इसका रेजिस्टेंस बना हुआ है इसको यहाँ पे तोड़ नहीं पाया। सो यहाँ पे हमको दोबारा इसी लेवल के आसपास पहले भी आप देखिए यहाँ पे दोबारा इसने कोशिश की लेकिन फिर नहीं तोड़ पाया और इस बार भी हमको यहाँ पे देखना पड़ेगा। और यहाँ पे अगर इसको इसके ऊपर हमको एक अच्छी खासी पूरी यहाँ पे ग्रीन कैंडल देखने को मिलती है, वो भी वॉल्यूम के साथ, तभी हम यहाँ पे इसमें कहेंगे कि यहाँ से अच्छा खासा ये अपसाइड की और और भी हमको जाती हुई देखने को मिल सकती है। और यहाँ पे 200 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के आसपास हमको आती हुई अगले एक दो हफ्ते के अंदर अंदर देखने को मिल सकती है। लेकिन यह ये तभी हो सकता है अगर यहाँ पे हम इसको निफ्टी बैंक का भी यहाँ पे साथ मिलता है तो। निफ्टी बैंक और निफ्टी का अगर साथ मिलता है तभी यहाँ से हम अपसाइड की ओर जाते हुए कह सकते हैं एसबीआई जा सकता है। लेकिन यहाँ पे अभी भी ये जो ट्रेंड लाइन है इसको तोड़ना बहुत ही यहाँ पे ज़रूरी है। अगर यहाँ पे हमको अगले एक दो दिन के अंदर अंदर इसको यहाँ पे ये नहीं तोड़ता और यहाँ से फिर से रिवर्स हो जाता है, तब यहाँ से हमको दोबारा ये नीचे वाली जो ट्रेंड लाइन बनी है इसके आसपास हमको आता हुआ देखने को भी मिल सकता है। सो अगर आपको बाइंग करनी है तो यहाँ पे मैं कहूँगा कि अभी आप थोड़ा वेट कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे मान लीजिए अगर इसके ऊपर हमको एक अच्छी खासी कैंडल बनती हुई देखने को मिलती है तब हम यहाँ से इसका BREAKOUT मानेंगे। लेकिन उसके बाद भी मैं यहाँ पे कहूँगा उसके बाद अगर मान लीजिए कभी भी यहाँ पे BREAKOUT एक बार टूटता है, बनता है एक बार, तो उसके बाद यहाँ पे ये दोबारा जो इसका रेजिस्टेंस बना हुआ होता है बाद में इसका सपोर्ट बन जाता है, इसको यहाँ पे दोबारा रीटेस्ट ज़रूर करता है। जो अगर इसको रीटेस्ट दोबारा करता है और इसको नहीं तोड़ पाता है तब आप यहाँ पे इसमें नई पोजीशन बना सकते हैं। लेकिन यहाँ पे अभी इसके चांसेस हमको थोड़े कम देखने को मिल रहे हैं क्योंकि यहाँ पे मार्केट जो है वो बिल्कुल अपने हाई के ऊपर यहाँ पे आप देख सकते हैं चल रही है। पिछले काफ़ी टाइम से यहाँ पे जो इसका ट्रेंड बना हुआ था उसके हिसाब से यहाँ पे अभी भी निफ्टी बैंक जो है पिछले चार पाँच दिनों में अच्छा हमको परफॉर्म करती हुई देखने को मिली है। लेकिन निफ्टी बैंक का भी यहाँ पे रेजिस्टेंस एक जो बना हुआ है तेईस हज़ार छः सौ के आसपास, अगर इसको यहाँ पे ये तोड़ती है तभी यहाँ पे एसबीआई के अंदर भी हमको अच्छी खासी बाइंग देखने को मिल सकती है। लेकिन अगर यहाँ पे निफ्टी बैंक जो है वो भी यहाँ पे नीचे की ओर आ जाता है तब यहाँ से हम कहेंगे एसबीआई में हमको दोबारा 200 का लेवल जो है, जो इसका यहाँ पे ट्रेंड लाइन बनी हुई है यहाँ पे आता हुआ हमको देखने को मिल सकता है। सो यहाँ पे मैं कहूँगा अगर मान लीजिए यहाँ पे नीचे की ओर आप थोड़ा वेट कीजिए, अगर यहाँ पे नीचे की ओर यहाँ पे इस ट्रेंड लाइन को यहाँ पे सपोर्ट बनाता है अपना, तब आप चाहें तो इसमें यहाँ पे इस लेवल के ऊपर यहाँ पे इसमें बाइंग वगैरह कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ये दोबारा ऊपर की ओर अगर जाता है तब यहाँ पे आपको दस दस बारह रुपये का यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट भी दे सकता है। तो बात करते हैं हम आज के दिन के हिसाब से, तो आज के दिन लगभग आप देखिए हमको सत्ताईस परसेंट यहाँ पे हमको डिलीवरी देखने को मिली है। सो पिछले हम एक महीने का यहाँ पे चार्ट देखते हैं। सो पिछले पाँच दिन में आप देखिए लगभग हमको बीस परसेंट पहले दिन डिलीवरी देखने को मिली, उसके बाद फिर से बीस दिन और उस परसेंट, उसके बाद फिर से बीस और उससे पहले हमको कल के दिन बाईस परसेंट इसमें डिलीवरी देखने को मिली। सो पिछले अब काफ़ी एक महीने का चार्ट देख लीजिए तो हमको यहाँ पे बीस परसेंट डिलीवरी जो है वो थोड़ी ठीक ठाक देखने को मिल रही है। लेकिन यहाँ पे अगर मैं कहूँगा, अगर आप यहाँ पे कहते हैं कि यहाँ से ये BREAKOUT अच्छा खासा देगा तो हमको यहाँ पे अच्छी खासी के डिलीवरी के साथ इसमें यहाँ पे बाइंग देखनी पड़ेगी। और जो इसका वॉल्यूम है, वॉल्यूम भी आप देखिए यहाँ पे हमको कल के मुकाबले आज हमको वॉल्यूम जो है उसमें थोड़ी हमको कमी देखने को मिल रही है। सो अगर हमको आज के दिन अब जितना वॉल्यूम आता है इससे हमको थोड़ा ज़्यादा यहाँ के, या मान लीजिए कल के दिन जो हमको वॉल्यूम देखने को मिला था लगभग सौ मिलियन के आसपास, अगर इस वॉल्यूम के साथ हमको ये BREAKOUT होता हुआ देखने को मिलता है तभी हम इसको यहाँ पे अच्छा खासा BREAKOUT यहाँ पे मान सकते हैं। लेकिन मैंने आपको बता दिया उसके बाद BREAKOUT होने के बाद ये दोबारा ये जो इसका रेजिस्टेंस बना हुआ है ये जब सपोर्ट बन जाएगा इसको दोबारा रीटेस्ट ज़रूर कर सकता है। अगर इसको यहाँ पे रीटेस्ट करने के बाद इसको अगर तोड़ देता है तो दोबारा इसी जोन के अंदर हमको दाखिल होता हुआ देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर इसको यहाँ पे नहीं तोड़ता है तब यहाँ से हमको अच्छा खासा अपसाइड की और मूवमेंट देखने को मिल सकती है। लेकिन यहाँ पे मैं तभी भी कहूँगा यहाँ पे थोड़ा हमेशा रिस्क रहता है, क्योंकि अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं एक दो तीन चार पाँच, पाँच दिनों के अंदर अंदर यहाँ पे इसने लगभग 193 से 209 का यहाँ पे लेवल टच किया है। सो यहाँ पे अच्छा खासा अपसाइड का हमको मूवमेंट देखने को मिला है। लेकिन उसके बाद जब भी यहाँ पे अपसाइड की और कोई मूवमेंट वगैरह बनती है तब उसके बाद यहाँ पे थोड़ा कंसोलिडेशन भी हमको देखने को मिलती है। जैसा कि आप पिछले कई टाइम से देख सकते हैं, यहाँ पे आप देखिए अच्छी खासी तीन चार दिन यहाँ पे कैंडल बनी अपसाइड की, उसके बाद हमको कंसोलिडेट करता हुआ नीचे की ओर आता हुआ देखने को मिला। फिर से वही हमको दोबारा पैटर्न देखने को मिला है। आप देखिए यहाँ पे कम से कम चार पाँच बार यहाँ पे हमको वही पैटर्न देखने को मिल सक मिला है और आज हमको आने वाले दिनों में भी यहाँ पे दोबारा ये नीचे की ओर लेवल आता हुआ देखने को मिल सकता है। इसकी जो डिलीवरी परसेंटेज है वो आज के दिन यहाँ पे सत्ताईस परसेंट हमको ज़रूर देखने को मिली है, जो कि यहाँ पे मैं कहूँगा लास्ट के तीन बजे तक की यहाँ पे डेटा तक का हमको देखने को मिला है। और लास्ट के आधे घंटे का यहाँ पे अभी यहाँ पे लास्ट के आधे घंटे का यहाँ पे अभी अपलोड नहीं हो, वो देखने के बाद यहाँ पे हम देखेंगे कि जो डिलीवरी परसेंटेज है वो कितनी बढ़ती है। लेकिन यहाँ पे मैं अभी भी कहूँगा अगर डिलीवरी परसेंटेज बीस पच्चीस यहाँ पे हम ज़्यादा इसको यहाँ पे नहीं तवज्जो दे सकते। सो यहाँ पे डिलीवरी के हिसाब से मैं यहाँ पे कहूँगा नहीं कि यहाँ पे हमको बाइंग के संकेत देखने को मिल रहे हैं। सो यहाँ पे आप बिल्कुल सोच समझ के यहाँ पे पोजीशन बनाइए। अगर यहाँ पे आपको बिल्कुल रिस्क फ्री पोजीशन बनानी है तब यहाँ पे मैं कहूँगा जब भी यहाँ पे आपको ये नीचे वाली ट्रेंड लाइन देखने को मिल रही है, इसके आसपास जब भी यहाँ पे शेयर जो है वो सपोर्ट लेता है आपको तभी इसमें बाइंग वगैरह करनी चाहिए थी, कि उसके, क्योंकि उसके बाद यहाँ पे मान लीजिए या मान लीजिए यहाँ पे इसके, इस लेवल को यहाँ पे ये तोड़ता है, तब हम यहाँ पे अपना छोटा सा एक स्टॉप लॉस लगा सकते हैं ताकि हमको ज़्यादा इसमें नुकसान ना हो। लेकिन अगर हम यहाँ पे बिल्कुल ऊपर के लेवल के ऊपर यहाँ पे एसबीआई को खरीदेंगे तब यहाँ से, क्योंकि इसके एक बार यहाँ पे पिछले पिछले काफ़ी टाइम से जो ट्रेंड यहाँ पे बना हुआ है उसी हिसाब से हमको दोबारा इसके नीचे के आने के संकेत ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं और उसके ऊपर जाने के बहुत ही हमको कम संकेत देखने को मिल रहे हैं। सो ये थी आज की वीडियो। यहाँ पे मैं किसी को भी बाइंग और सेलिंग की सलाह नहीं दे रहा हूँ। जो भी आपका निर्णय होगा वो आप खुद लीजिए, अपना एनालाइज खुद कीजिए, उसके बाद ही कोई भी इसमें पोजीशन वगैरह बनाइए। सो ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए ताकि ऐसी ही वीडियो मैं आपके लिए और भी फ्यूचर में लाता रहूँ। सो मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार।